दोस्तों एक बार फिर से आधार यूपीआई की फीचर्स union bank of India में लाइव हो चुका है। अब एक बार फिर से कहने का मतलब ये हुआ कि 6-7 दिन पहले ही ये फीचर आई थी, लेकिन उसको किसी कारणवश बंद कर दिया गया है। लेकिन अगर आप लोग आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट करते हैं तो यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। क्या दिक्कत हो सकती है ये आगे आपको पता चल जाएगा। लाइव आपको दिखाएंगे आज के इस वीडियो में union bank of India में आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट करके। तो चलिए बिना डिले किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और सेट करते हैं यूपीआई पिन आधार कार्ड के मदद से यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर भीम एप्लीकेशन ओपन करना होगा, क्योंकि भीम एप्लीकेशन में ही ये फीचर आई है। वैसे पेटीएम और phonepe जैसे एप्लीकेशन में भी ये फीचर आई थी, लेकिन दोनों ने फिलहाल किसी कारणवश बंद कर दिया। यानी कि थर्ड पार्टी कोई भी एप्लीकेशन अब ऐसा नहीं है जहां पर ये फीचर आपको मिलेंगे। सरकारी एप्लीकेशन जो कि भीम है, वहीं पर आपको ये फीचर देखने को मिलती है। तो सबसे पहले भीम एप्लीकेशन ओपन करेंगे और अपना बैंक जो है ऐड करेंगे, या फिर अगर आपने पहले से ऐड कर रखा है तो यहाँ पर बैंक वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। और उसके बाद जो है आप यहाँ पर नीचे में प्लस वाले आइकॉन पर सिलेक्ट करके बैंक भी ऐड कर सकते हो। तो हमने ऑलरेडी यहाँ पर union bank of India add कर रखा है, इस पर क्लिक करिएगा। हालांकि मैंने यूपीआई पिन भी सेट कर रखा है Debit card से, लेकिन अब Debit card हमारे पास है नहीं। तो फॉरगेट यूपीआई पिन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगी Debit card और आधार कार्ड की। Debit card है तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, उसे सिलेक्ट कर लीजिए। और अगर आपके पास Debit card नहीं है तो आप जो है आधार का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे लिखा गया है कि मोबाइल नंबर जो बैंक में है वही आधार कार्ड में होना चाहिए, तभी यूपीआई पिन सेट होगा। लेकिन ऐसा नहीं है, आपका मोबाइल नंबर बैंक में कोई भी है, कोई भी है आपके आधार कार्ड में काम चल जाता है। अभी आपको यहाँ पर नेक्स्ट करना है, इस टीएनसी को एक्सेप्ट करके प्रोसीड करेंगे। उसके बाद आपसे आपका आधार नंबर मांगा जाएगा। हो सकता है कुछ एरर आ जाए, चूंकि अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है तो अभी बहुत सारे एरर आ रही है। बहुत प्रयास के बाद हमारा ये काम कर रहा है, तो आप लोगों को भी ऐसा अगर दिक्कत हो रही है तो फिर टेंशन लेने की बात नहीं है। धीरे धीरे ये सारी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। सभी बैंकों में ऐसा होता है। बैंकों की लिस्ट आपको आगे बताएंगे कि कौन कौन से बैंक में ये फीचर फिलहाल अवेलेबल है। रेगुलर व्यूअर होंगे तो पता ही होगा। तो यहाँ पर अपने आधार कार्ड के शुरू के छह डिजिट देना है। पहले चार डिजिट देना होता था आखिरी, लेकिन अब शुरू के छह अंक यहाँ पर आपको डाल के प्रोसीड करना है। तो चलिए अपना शुरू का आधार कार्ड का छह अंक डाल देते हैं। और आधार कार्ड वही जो कि बैंक में दिया है, ऐसा नहीं कि कोई भी किसी का डाल दे, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। कहीं भी ओटीपी मंगा लिया और हमारा पिन सेट हो गया। जो आपका बैंक में है वही दीजिएगा। और यहाँ पर देने के बाद आपका जो है आधार ओटीपी मांगा जाएगा नेक्स्ट स्टेप में। यहाँ पर आप देख सकते हो अभी थोड़ा सा स्लो वर्क कर रहा है। अब यहाँ पर आधार की तरफ से एक ओटीपी आएगी, यूआईडीएआई की तरफ से आपके आधार में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है वहां पर आएगी। अगर यही नंबर है तो यहाँ पर आप देख सकते हो आ चुका है, और अगर दूसरा नंबर है तो उस पर भी आएगी। तो इसको आप मैनुअली यहाँ पर डाल सकते हो। हालांकि मेरा ऑटोमेटिक रीड नहीं कर पा रहा है तो मुझे भी यहाँ पर मैनुअली ही डालना होगा। तो चलिए यहाँ पर five eight two five four seven डाल लेते हैं।
Five eight two five four seven यहाँ पे हमने डाल दिया। और चलिए अब यहाँ पे नेक्स्ट भी नहीं हो रहा है तो हमें टिक करना होगा इस सही वाले आइकॉन पे। अब जो है बैंक ओटीपी की बारी। अब यहाँ पर ही दिक्कत हो रही है दोस्तों कि बैंक ओटीपी 40 सेकंड वेट करने के बाद भी नहीं आ रहे हैं, तो फिर आपको दोबारा से जो है अपना बैंक ओटीपी मंगाना होगा। तो जैसे ही रिसेंट ओटीपी का ऑप्शन आप लोगों को मिलता है तो आप रिसेंट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो दोबारा से आपको ओटीपी मिल जाएगी। जैसा कि मेरे केस में यही कुछ हो रहा है, आप देख सकते हो। मैंने दो तीन बार ट्राई किया है, मतलब परेशानी यही है कि बैंक ओटीपी जल्दी नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर दोबारा से हमने रिसेंट ओटीपी पर क्लिक किया है तो यहाँ पर आप देख सकते हो बैंक की तरफ से ओटीपी भी हमें मिल चुका है, लेकिन ये ऑटोमेटिक रीड नहीं कर रहा है, लेकिन रीड करना चाहिए था, पता नहीं क्या इशू है। खैर यहाँ पर मैनुअली इंटर कर देते हैं और प्रोसीड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने बैंक ओटीपी भी डाल दिए हैं। अब बारी यहाँ पर यूपीआई पिन सेट करने की, तो अपने मन से कोई 4 डिजिट का यूपीआई पिन यहाँ पर डाल दीजिए और फिर सही वाले आइकॉन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर हमने अपने मन से यूपीआई पिन भी डाल दिया और चलिए यहाँ पर सही वाले आइकॉन पर क्लिक करते हैं। तो एक बार फिर से आपसे वही यूपीआई पिन डालने को बोला जाएगा। तो एक बार फिर से वही पिन आप यहाँ पर डाल दीजिए और उसके बाद सही वाले इस आइकॉन पर क्लिक कर दीजिए और सक्सेसफुली आपका यूपीआई पिन बन जाएगा। तो मेरे केस में यहाँ पर आप देख सकते हो यूपीआई पिन अभी जो है अपडेट हो रहा है। तो यहाँ पर कुछ एरर आ चुका है कि आधार ओटीपी वैलिडेशन फेल हो चुका है, जबकि हमने आधार ओटीपी सही दिया था। इसका मतलब है कि बैंक की तरफ से कुछ ना कुछ इशू आ रहा है। आप 3 बार से ज़्यादा ट्राई करेंगे तो आपको जो है परमानेंटली 24 घंटे के लिए बंद कर दिया जाएगा आधार वाली सर्विसेज। इसलिए बैंक की तरफ से इशू आ रही है, आप लोग जबरदस्ती ट्राई मत करिएगा। मैंने यहाँ पर मैंने 2-3 बार ट्राई किया और मेरा जो है कोटा कंप्लीट हो चुका है आज का। 24 घंटे के बाद अब हम ट्राई कर पाएंगे। इसलिए अगर आप लोगों का नहीं बनता है तो छोड़ दीजिए, चूंकि नया-नया फीचर आया है, अभी सेटल होने में टाइम लगेगी। अभी बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से बैंक में आधार यूपीआई की फीचर आ चुकी है, तो वो बैंकों की लिस्ट आप लोगों के सामने है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो मुझे उम्मीद है कि यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में आप लोगों ने आधार कार्ड का प्रयोग करके अपना यूपीआई पिन सेट कर लिया होगा। तो ये थी एक इंपॉर्टेंट अपडेट यूनियन बैंक के खाता धारकों को लेकर। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत, थैंक यू.